तब कल सुबह एक जो खबर आए जिससे पूरी इंडस्टी पूरी बिखर के रहे गई जो खबर आए कि कादर खान जी नहीं रहे आपने बहुत काम किया है उनके साथ आपकी क्या कहना चाहिए आपकी क्या पीज़ा दिखी नए साल में हर इंसान बहुत खुश होता है पकर ज कि मैंने उनके साथ काफी सारी फिल्मों में काम किया लेकिन मुझसे पहले कादर भाई बहुत सीनियर थे और जब मैंने उनके साथ काम करना आरम किया था तब मैं नई आई थी इंडस्ट्री में और वो अपने आप में बहुत बड़े फिगर थे क्योंकि वो बहुत मशूर बहुत सारी hit फिल्में जिनके बारे में आब सब जान ही गए हैं, जवानी दिवानी से शुरू किया उन्होंने करियर और बहुत सारी फिल्में लिखी हैं. और उसके बाद, »азоп निता》 तो बहुत ही भढ़िया थे, उन्होंने, हर तरह के character किये हैं, negative, positive, और बाद में तो उनकी कामिक टाइमिंग बहुत ही मशूर हो गए थी और उनके करने का ये था मज़े की बात के तो उनकी जबान बहुत साफ थी क्योंकि बहुत ही पढ़े लिखे इंसान थे उन्जिनिरिंग कर चुके थे एंजिनेरिंग पढ़ाते थे और उर्दू हमेशा वो जब मिलते थे तो कुछ लिखते ही रहते थे अपने डायलोग बहुत ही बहुत ही बहतरीन तरीके से इंपरवाइस करते थे और मेरी जब मुलाकात हुई थी तब मैं एंटर डेविड जी के कैम्प में मैंने एंटर किया सतीष कॉ ważक करेनया भेड़ाों मैं ञ Tibernay और मेरे को बाद में की शाइदी Wars करान। डेविड क्या से दूर बाद में के क्योंकि मेरे एक जरूरी हिस्सा होते थे उसके बाद हमने हीरो नंबर यारप साथ में घूमा। बहुत सारी फिल्में की Mr. & Mrs. Khelaey इतनी सारी फिल्म है कि इस वक्त I am so disturbed, मुझे नाम ही नहीं याद आ रहे है, तो उनके साथ काम करने में बड़ा मज़ा आता था, और हम लोग improvise भी करते थे, तो बड़ा appreciate करते थे, वो कहते थे बड़ी बदमाश आक्टर है, तो बहुत अच्छे-च्छे हमने काम साथ में के और बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत ही जैसा वो कॉमिक कारेक्टर प्ले करते थे, उससे कहीं जादा, उनके साहित में बड़ी रुची थी, और मैं भी थोड़ी बहुत MSC, और तो इस मामले में वो यह भी कहते थे, यह भी पड़ी लिखिया, बड़ी सीख भी देते थ सब्सक्राइब होती है, बाद में क्या करोगे और मुझे बहुत समझानी की कोशिश की हाल, थोड़ा बहुत असर जादा नहीं, मेरी शॉपिंग आज तक चालू है, लेकिन मतलब बहुत ही प्रेम करते थे, जिन लोगों से पत्यार करते थे तो उनकी बहुत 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 करते थे, और मुझे याद है, हीरो नमबर वन में मेरे बेटे के साथ, मेरे बेटा बहुत छोटा था उस ताइम तो उसकी चुटियां थी, तो मैं उसको लेकर गई आउटओर पे, स्विद्जलन, जर्मनी, फ्रांस, तो मेरे बेटा छोटा था, छोटे बच्यों की आदत ह होते हैं, बड़े उत्सुक होते थे, तो मेरे बेटा हर चीज का सवाल करता था, यह ऐसा क्यों है, यह ऐसा क्यों है, तो मतलब परिशान हो जाते थे, सब लोग मतलब मेरे साथ साथ यूनिट उसके जवाब, वहां पे हम सीन में नदी का सीन कर रहे थे, तो बोट राइट तो वहां पे Statue of Liberty के छोटा वर्जन है, तो मैंने उसको बता रही थी, बेटा, देखिए, Statue of Liberty है, यह फ्रांस ने अमेरिका को दिया था, जो इतना बड़ा वहां पे Statue of Liberty है, तो बोलता है, मेरे बेटा पूछता था, कि ऐसा क्यों, फ्रांस ने क्यों दिया अमेरिका को, हर सवाल के तीन जवाब होते थे, मतलब ही हिलारियस, बहुत ही अच्छे इंसान थे, मुझे हासी भी आरी, क्योंकि वह इस किसम के विक्तित्र थे, और जैसा कि आपने कहा कि उन जैसा मल्टी टालेंटेड जो कि आक्टर भी हो, इतना अच्छा लेखग भी हो, क्योंकि उन को मेरी विनमरिश्रधान जनी है, और हम सब उनको बहुत मिस करेंगे. मैं मेरी शेयर काना जो कि आपने बहुत से मुवी किए. मैं आपको मेंमरी तो शेयर की, अपने बेटे वाली है अफाने के आपने लिया? जो तुछा बहुत काम आती तो आपको भी ऐसा कुछ दी हो टी, जो आपको लॉंक काम आई रोंकिल आपको पिल्कूल वो जैसा मैंन करती है तू लड़की तो थोड़ा समल के रहा कर और बहुत सिखाते रहते थे जो कि अब धीरे-धीरे समझ में आता है उस टाइम तो लगता है कि ठीक है कि मैं जहां कहीं भी आउट्डॉर जाते थी बस जैसी शूटिंग खतम होई शॉपिंग के लिए निकल गए इतने सारे सारे बैंग्स तो होटेल में मिलते हैं फिर गई तू शॉपिंग तो सीख तो वह सब को देते थे एक्टिंग के टिप्स देते थे और साहित के बारे में भी काफी बातचीत करते थे तो उनके साथ समय विताना बहुत इंट्रिस्टिंग होता था हरी के साथ नहीं खुलते नहीं उनको बहुत प्यार देते थे के हम तो हमारे लिये तो सीनय थे और हम उनकी बोह। उज़त करते लहें थे गलhandशव को बहुत सारे इंसिदण से मैने तो बताया आपको कि मेरे बेटे को जो उन्होंने ठीति थी और मै बाद में मतलब मुझे भी कही तरती सीख देते और उनसे जो सीखने को मिला कि वो क्यों इतने अच्छे राइटर थे तो वो डायलोग इतना अच्छा बना लेते थे खुद तुरत इविजिटली अन दे स्पॉर्ट और हम लोग का एक कॉमन इंट्रेस्ट और था था थेटर, थेटर के बड़े शौकीम थे और मैं भी थेट लाज कोशन, कादिर जी ने तीन सो भी से जादा मूबी की है, राइटिंग भी की है, नाइटी सेवेंटी से दशक में इतना पसंद किया जाता था कि एक्टर के अलावा उनको देखने के लोग आते थे थेटर में, कली रूमे जाफरी जी ने कहा कि इतने जन को मतलब एवा लाज के जाए और मैं शॉक्त रहे कि उनको एक भी अवार्ड नहीं मिला इट विच इस रेली साड क्योंकि मैं यह नहीं कहती ही कि जिनको अवार्ड मिला वो डिसरवें नहीं थे, डिसरवें थे, लेकिन, I think Kadir Bhai भी डिसरव करते थे कि उनको कोई अवार्ड दिया जाए तो इस ग्रेट लॉस और कादर भाई का लॉस नहीं है यह जो अवार्ड से उनका लॉस है कि उनको क्यों नहीं दिया गया जबकि उनके साथ में कई लोगों को अवार्ड मिला थैंक यू थैंक यू